मानिय दिविजय सिंगी जी पाँच मिनट सर समय है आपके लिए धन्यवाद मानिय उप्सवाति मौदे मैं जो बिल लाया गया उसका समर्थन करता हूँ लेकिन दो तीन बाते कहना चाहता हूँ जो सरकार आज है वो मूल रूप से आरक्षन विरोधी रही है उस विचार धारे और यही कारण है की जो यूनिविसिटी ग्रांट कमिशन काइडलाइन दोजाच छे के खिलाफ हाई कोट अलाबाद में निर्ने दिया कि इंस्ट्यूशन के बजाए डिपार्टमेंट वाइज और सब्जेक्ट वाइज आरक्षन होगा वो पूरी तरीके से अनुसु जाती जन जाती और पिश्रा वर्गों के लिए उसके खिलाफ था और यदि सरकार सचेत रहती और आरक्षन आरक्षित वर्ग के पती समध्पित रहती तो यही कानून 2016 में लाया जा सकता था 2017 में लाया जा सकता था वो ना लाकर मार्च 2019 में जबकी चुनाव आ गया था उन्होंने ओर्डिनेस लाए ताकि चुनाव में अनुस जाती जन जाती पिश्रा वर्ग के लोगों को वे आकर्षित कर सके इस बीच में 2016 और 2019 के बीच में हर युनिवर्सिटी ने जितने भी कॉलिजिस थे उसमें बड़े पैमाने पर भरतिया की और जैसा की अभी मेरे गुर्वक्ता मानी मनुजाजी कह रहे थे यदि आप डिमोग्रिफिक प्रोफाइल देखेंगे प्रोफेसर्स की एस्टिन प्रोफेसर्स की लेक्चरर्स की और यहां तक की नॉन टीचिंग स्टाफ की वो अनुस जाती जन जाती पिश्रा वर्गों के खिलाफ है मानी उपसापती मौदे मैं आपसे अनुरोफ करना चाहता हूँ कि ये न्याय पालिका का जो रुख है उसके बारे में इतना ही मैं कहूंगा कि न्याय पालिका में आरक्षन का कोई प्रावधान नहीं है जिसकी वज़े से जिस मानसिक्ता से आरक्षन के में लोगों में होना चाहिए उसकी कमी महसूस की जाती है अब इस बारे में मैं आपसे अनुरोफ करना चाहता हूँ कि जो बैकलॉग रह गया है 2016 से लेकर और 2019 के बीच में अनुसुजाती जन्जाती पिछड़ा वर्ग का जो अनुसुजाती जन्जाती का जो समविधानिक तौर पर बैकलॉग रह गया है पहले भरती हर इंस्ट्यूशन को पहले भरती उन वर्गों में से करना चाहिए बाद में ही उसे फिर बाकी का होना चाहिए मैं इस बात से भी सहमत नहीं हूँ कि एक्सेलेंस के नाम से उन संस्थाओं में आप आरक्षन ना दे ठीक है बहुत ही वो पोस्ट जहां की बहुत ज़्यादा एस्टी और ओबी सी के लोग कौलिफाइड ना हो लेकिन नॉन टीचिंग स्टाफ में तो कर सकते हैं नॉन टीचिंग स्टाफ में कॉलिजेज ऑफ इंस्ट्यूशन ऑफ एक्सेलेंस में आरक्षन देने में क्या इतराज होना चाहिए मैं इन दो तीन बातों का उलेक करते हुए अपनी बात यहां पर समात करूंगा आपने पांच मिनिट का समय दिया था मैं दो मिनिट अपने कम कर रहा हूँ ताकि इलेक्षन कमिशन में के बारे में ज़्यादा चर्चा हो सके और इतना ही है कि माननी मंत्रीगी से मैरा अनुरोध है कि यहाँ से डारेक्षन जाना चाहिए कि जब तक बैक्ट औरक पूरा ना हो जाए तब तक हैसी एस्टि के आरेक्षित पदों की भरती ना हो जाए तब तक अन्य वर्गों का युक्ति करना चाहिए